तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime Tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी crime Tak की फैमिली अच्छी होगी। आ, पहले कहानी, कहानी के आखिर में फिर आप लोगों के कुछ सवाल भी है, नोट करके लाया हूँ। मैंने इसी crime Tak की कहानी में कई ऐसे आपको अलग-अलग जो जातियाँ हैं उनसे जुड़े हुए जो क्राइम की कहानियाँ थी वो सुनाई हैं। ख़ासतौर पर अगर हम लोग बात करते हैं तो एक पारदी गिरोह, बावरिया गिरोह या फिर कच्छा बनियान GANG, इन सब की बात नॉर्थ india की अगर हम बात करें तो ये सब काफ़ी मतलब हर एक कोई जानता है, इनके काम करने का तरीका, इनका मोडस ऑपरेंडाई, ये सब कुछ। एक ऐसा GANG है जो नॉर्थ india से दूर SOUTH INDIA में एक्टिव रहा और आज भी कहते हैं कि SOUTH INDIA में इससे ज़्यादा ख़ूंख़ार GANG कोई नहीं रहा। एक ज़माने में इस GANG की दहशत इतनी ज़्यादा थी कि लोग अपने घरों के बाहर पहरे लगा कर रखते थे, रात को एक साथ सारे नहीं सोते थे और police को भी शुरू में कुछ समझ में नहीं आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि कोई सीरियल किलर है या फिर ऐसा लग रहा था कि मालूम नहीं कौन शहर में एक नया आतंक आ गया है, लेकिन पता नहीं चलता था। बाद में जब खुलासा हुआ तो न सिर्फ Karnataka बल्कि तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, यहाँ के लोगों ने भी राहत की सांस ली। इस GANG के बारे में यह कि इतना क्रूर, इतना जालिम था, इनको ट्रेनिंग ही ऐसी दी जाती थी कि रहम नहीं करना है, लूटपाट बाकी सारी चीज़ें तो करनी है लेकिन रहम नहीं करना है और इंसान को इंसान नहीं समझना है। और उसका जो असर था वो इनके क्राइम पे साफ दिखता था। कहानी इनकी पूरी सुना, उससे पहले सिर्फ इनके बारे में एक लाइन बताता हूँ कि इस GANG के लोगों को जब पहली बार पकड़ा गया तो police के लिए भी एक अजूबा था कि ये कौन लोग हैं, कैसे दिखते हैं, क्या पहनते हैं, कैसे बोलते हैं। और पकड़ने के बाद अब police के वो लोग सामने थे। police ने जितनी अपने तरीके आजमाने थे आजमा लिए, जितना टॉर्चर करना था कर लिया, जितनी बुरी तरह पीटना था पीट लिया, पर सवाल नहीं कि उनमें से कोई मुंह खोल दे। police खुद परेशान हो गई, थक गई, थक कर चूर हो गई कि और कितना मारे। मार खाने वाले को उतना शायद दर्द का वो अपना इजहार नहीं कर रहे हैं, जो police वाला जो मार रहा है वो दर्द में ज़्यादा डूब गए, पर मुंह नहीं खोला। इसी दौरान में एक इंस्पेक्टर जिन्होंने इस GANG का पर्दाफाश किया था, जो बाकायदा इस GANG के पीछे सालों लगे रहे और एक तरह से उस पर पूरी पीएचडी ही कर ली, छोटी-छोटी बातें उसके बारे में जानी सीखी।
एक ट्रिक अपनाया और जो कई दिनों से मारपीट, थर्ड डिग्री टॉर्चर के बाद भी किसी ने मुंह नहीं खोला, एक छोटी सी चीज़ उनके सामने रखी गई और वो तोते की तरह बोलने लगे, और वो था CHICKEN. उनको सिर्फ मुर्गा खाने के लिए दिया गया और उसके बाद वो सब कुछ बोलने लगे जो police सुनना चाहती थी। ये है इस GANG की कहानी। आप में से बहुत सारे लोगों को शायद मालूम है इस GANG का नाम, Dandupalya GANG. ये नाम है साउथ के इस GANG का। इसकी बहुत सारी चीज़ें पारदी गिरोह या फिर बावरिया या फिर जो चड्डी बनियान GANG, इन सब से मिलती जुलती है, लेकिन ये इन लोगों से कहीं ज़्यादा ये वहशी और ख़ूंख़ार थे। Dandupalya GANG की शुरुआत होती है, असल में Dandupalya एक जगह का नाम है और ये जो जगह है ये Karnataka में है, Hoskote के पास एक छोटा सा कस्बा है और Old Madras Road जो है उसके करीब ये गांव पड़ता है, नेशनल हाईवे नंबर 4। और अगर बात करें किसी माइलस्टोन की तो Bangalore से सिर्फ एक घंटे की दूरी पर है ये Dandupalya गांव। Dandupalya गांव पहले कोई इसके बारे में जानता भी नहीं था, इसलिए कि इस Karnataka का एक पिछड़ा सा गांव, गांव की आबादी भी बहुत कम। उस वक्त मुश्किल से इस गांव में करीब 250 घर थे, 4000 के लोग करीब गांव वाले रहते थे। रोज़ी रोटी का कोई साधन नहीं, छोटे मोटे काम कर लिया करते थे। इस गांव में सिर्फ एक ही अमीर आदमी था और उस अमीर आदमी का नाम था स्वामी वेंकट स्वामी। करीब 4000 लोगों के बीच में ये इकलौता था जिसके पास अच्छी खासी ज़मीन थी इस गांव में। करीब 200 के करीब आसपास जानवर थे, भेड़ बकरियां। गांव वाले इसको बड़े दूसरी नज़र से देखते थे कि यार क्या बंदा है ये। और वो गांव वालों की मदद भी करता था, पैसे भी थे उसके पास, और उसने गांव वालों के कई फैमिली की मदद की। फिर वो चला गया बाहर, फिर वो आता था गांव में, फिर लोगों की मदद करता था। गांव वालों को इससे ज़्यादा उसके बारे में कुछ पता नहीं वेंकट स्वामी के। एक बार वेंकट स्वामी बाहर गया हुआ था और अचानक गांव में पहली बार एक police की टीम पहुंचती है जो धर्मपुरी police स्टेशन से पूरी फोर्स लेकर। गांव वाले घबरा जाते हैं police को अपने गांव में देखकर इतनी बड़ी तादाद में। तो पता चलता है वो police वेंकट स्वामी की तलाश में आई थी और तब पहली बार गांव वालों को पता चला कि वेंकट स्वामी असल में Karnataka का एक बड़ा नामचीन डाकू है। 50 से ज़्यादा उसने डाके डाल रखे हैं और police को खबर पहली बार मिली कि वो कहाँ पे मिलेगा, इसलिए इस Dandupalya गांव में police आई थी। तो उस वक्त तो वेंकट स्वामी वहाँ था नहीं, लेकिन बाद में police ने कहीं और से उसको गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारी के 3 महीने के बाद वो ज़मानत पे बाहर आ गया। फिर Dandupalya गांव आता है। गांव के लोगों को सारी चीज़ें पता थी। गांव के कई नौजवान अब स्वामी बनना चाहते थे।
इसके बाद इसी वेंकट स्वामी से इस गांव की जो अच्छाई थी वो ख़त्म होनी शुरू होती है और धीरे धीरे ये Karnataka में एक कहते हैं कि खौफ का दूसरा नाम बन जाता है Dandupalya गांव। वेंकट स्वामी के अपने परिवार, वो अपनी बेटी, अपने बेटे को उसके बाद इस GANG में शामिल करता है। डाका डालना, बाकी चीज़ें सब कुछ चलता रहता है। लेकिन फिर धीरे धीरे अब वो इस गांव के लड़के इस GANG में ज़्यादा शामिल होने लगते हैं। करीब 30 से 40 Dandupalya गांव के लड़के अब इस GANG में शामिल होते हैं और नाइन्टीज़ में ये फिर पूरे Karnataka, Karnataka के अलावा आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, वहाँ पे भी कई शहरों में जाकर वारदात को अंजाम देते हैं। धीरे धीरे इनकी कारगुजारी बढ़ती जाती है, लेकिन police को कोई जानकारी नहीं थी कि क्या कुछ हो रहा है। पहली बार police को लगता है कि इसके पीछे किसी एक GANG का हाथ है, उसकी एक वजह थी। Bangalore और उसके आसपास कई ऐसी जगह थे जहां से इन्होंने जो क्राइम करना शुरू किया। कोलार, Bangalore, केजीएफ, मांड्या, मैसूर Karnataka में, इसके अलावा होसुर, दनाकानीकोट तमिलनाडु में, चित्तूर और अनंतपुर आंध्र प्रदेश में। तीन करीब 10-12 जगहों पे अलग-अलग कुछ ऐसे क्राइम हुए जिसमें घर में रॉबरी हुई। लेकिन अजीब चीज़ एक थी, वो ये कि उस घर में जो कत्ल भी हुआ उसमें सबके जो गला थे वो एक तरीके से काटे गए। तो एक दो तीन, वो कट मार्क ऐसा था कि बिल्कुल एक ट्रेड मार्क था कि किसी एक ही आदमी या एक ही तरीके से ये गला काटा जा रहा है। तब यहाँ पे police को सिमिलरिटी लगी कि अलग-अलग जगहों पे क्या कुछ हो रहा है। फिर police ने इस पे अपनी तफ्तीश आगे बढ़ाई, लेकिन कोई कुछ पता नहीं चल रहा है कि कौन लोग हैं, क्या हैं। उस वक्त चूंकि Karnataka में ज़्यादा हो रहा था, Bangalore के आसपास ज़्यादा हो रहा था, तो इंस्पेक्टर थे एक जिनको इस मामले की जांच को सौंपा गया। उन इंस्पेक्टर साहब का नाम था एन, एन चलापाथी। एन चलापाथी के नेतृत्व में एक टीम बनाई गई और कहा गया कि ये जो कुछ हो रहा है आप इसको रोकें। अब एन चलापाथी ऐसे से जहाँ जहाँ पे ये वारदात हुई वहाँ वहाँ गए, वहाँ वहाँ लोगों से बात की, सारी बातें करके जो सामने उन्होंने रखा उसमें से जो चीज़ें निकल कर आई वो ये थी कि आमतौर पर उन्हीं घर में वारदात हुई जो घर किसी भी कॉलोनी और मोहल्ले में लगभग सबसे किनारे में था। उस घर में लोग कम थे, कई घर ऐसे थे जिसमें सिर्फ एक ही शख्स था। तीसरा, उस घर में अगर लोग भी थे तो उसमें ज़्यादातर बुजुर्ग थे।
और सारी वारदात रात को हुई। ये सारी जानकारी मिली। तो इससे एक चीज़ हुआ कि इन इन इलाकों में और बाकी इलाकों में लोगों को अलर्ट किया गया कि जिनका घर किनारे में है, सबसे कोने में है, वो रात को थोड़ा सावधान रहे। खबरें उस वक्त फैली भी, एक के बाद एक जिस तरीके से कत्ल हो रहा था। करीब करीब 80 से ज़्यादा कत्ल हो चुके थे Karnataka, आंध्रा और तमिलनाडु में। सारे कत्ल की सिर्फ एक चीज़ थी, कातिल कौन नहीं मालूम, और वो ये था कि गला एक तरीके से काटा गया था। तो लोगों में भी पैनिक, लोग भी अब थोड़ा अलर्ट होने लगे। police के हाथ लेकिन कोई सुराग नहीं मिल रहा है। इन चलापाती अपनी टीम के साथ लगे हुए हैं। इसी दौरान में जो दूसरी चीज़ पता चली थी वो ये कि इन सारे घरों से पैसों के साथ साथ ख़ास तौर पर गहने यानी कि जेवर भी लूटे गए। हर घर में जब ये पता चला कि जेवर लूटे गए तो इन चलापाती ने अपना दिमाग लगाया। उन्होंने कहा कि अगर ये एक रॉबरी का काम है, डकैती है, और इतनी बड़ी तादाद में 80 के आसपास तो कत्ल ही है, 100 के आसपास घरों को लूटा जा चुका है, गहने बड़ी तादाद में लूटे गए हैं, तो पैसे तो आदमी खर्च कर देता है इधर उधर दुकान में जाकर। ये जो जेवर लूटे गए हैं इनका कहीं ना कहीं इस्तेमाल हो रहा होगा, और जेवर लुटेरे अपने घर के लिए, अपने घर की महिलाओं के लिए तो रखेंगे नहीं इतनी बड़ी तादाद में, तो कहीं ना कहीं बेचेंगे। इन चलापति ने यहीं से अपनी तफ्तीश का जो दायरा था थोड़ा मोड़ा, और इन इन इलाकों में और इसके अलावा आसपास के इलाकों में, दूरदास दराज के भी इलाकों में ऐसे जौहरियों की तलाश शुरू की जो गैर कानूनी तरीके से या दो नंबर तरीके से जवाहरात ख़रीदते हैं। ये भी पता था कि शहर के अंदर जहाँ जहाँ ये सारी वारदात हुई है वहाँ आसपास में कोई बेचने का रिस्क लेगा नहीं, तो दूर दराज में भी अपने लोगों को, अपने मुखबिरों को लगाया गया पता करने के लिए कि फ़िलहाल फ़िलहाल में अगले एक आध साल में, डेढ़ दो साल में ऐसे कौन कौन से जौहरी हैं जहाँ लोग जेवर बेचने के लिए आ रहे हैं। police लगी रही, तलाश करती रही। आखिरकार एक जौहरी के बारे में पता चला। ऐसे और भी कई जौहरी के बारे में पता चला कि वो ख़रीदते हैं, लेकिन वो छोटे मोटे चोर उचक्के और वो बाकी सब उनसे लेते थे। लेकिन ऐसी कोई वो चीज़ नहीं मिली थी कि जिससे एक सबूत और सिरा मिले कि उन तक पहुंचा जाए। इत्तफाक से एक जौहरी इसी Karnataka में सामने आता है। मुखबिर के ज़रिए पता चलता है कि कुछ लोग हैं जिनमें औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं और मर्द भी हैं। वो सारे अलग अलग दो तीन चार के ग्रुप में आते हैं और जेवर बेचते हैं, और करीब 40 से 50 बार वो जेवर बेच चुके हैं। अब ये चीज़, ये जानकारी सामने आना और टाइम फ्रेम यही है जो इंसिडेंट हो रहा है, पहली बार police को लगता है कि शायद वो उस तक पहुंच जाए।
इसके बाद उस जौहरी पे नज़र रखी जाती है और उसको भरोसे में ले जाता है, धमका कर या प्यार से, और उससे कहा जाता है कि जैसे ही वो लोग आए तो वो इशारा करे और police को इन्फॉर्म करे। मुखबिरों का जाल उसी दुकान के आसपास बिछा कर रखा जाता है। कई दिन, हफ्ते निकल जाते हैं, महीने निकल जाते हैं। एक रोज़ अचानक जौहरी से एक अच्छी खबर आती है कि वही लोग जो पिछले कुछ वक्त से उसके पास अलग अलग जेवर बेचने के लिए आ रहे थे, और इससे पहले उस जौहरी ने जब ये बताया जो कुछ जेवर उसने ख़रीदे थे कुछ रखे हुए थे, police की टीम ने उन जेवरों को उन विक्टिम के फैमिली और रिश्तेदारों के पास ले गई दिखाने के लिए कि क्या उनमें से किसी का है। थोड़ा सा इसमें वक्त लगा, लेकिन कुछ विक्टिम ने पहचान लिया कि हाँ, ये उनके घर से ही लूटा गया था। तो अब ये कंफर्म हो गया कि इस इंसिडेंट का और इस जौहरी के यहाँ जेवर बेचने वाले का आपस में रिश्ता है। तो जौहरी का फ़ोन आता है, police की टीम पहुंचती है, तीन लोगों को police मौके से गिरफ्तार करती है, उसमें एक महिला भी थी। इसके बाद एन चालापति की टीम उनको ले जाती है, इंट्रोगेट करती है, कोई मुंह नहीं खोलता। एक दिन, दो दिन, अब police हिरासत भी ले हुए हैं, police कस्टडी भी निकलती जा रही है, बट वो अपने आप को बेगुनाह, अपने आप को एक आम गांव का गरीब इंसान यही पेश कर रहे हैं। जेवर के बारे में वो यही कहानी सुन रहे हैं कि किसी ने दिया था, कहीं पड़ा हुआ था, कहीं से मिल गया था, लेकिन बाकी और अपने GANG के बारे में या इस इंसिडेंट और क्राइम के बारे में वो कुछ भी नहीं बता रहे हैं। police ने बेतहाशा टॉर्चर किया, खूब मारा पीटा, हर तरीके अपनाए, हर हरबा अपनाया उनका मुंह खुलवाने के लिए, लेकिन नाकाम रही। तभी एन चालापाती को कुछ चीज़ें पता चली थी इस पूरे केस स्टडी के दौरान। हर जब फुल मून आसमान में होता है तो ये लोग मुर्गा काटते और वो भगवान को एक तरह से अर्पित करते हैं। इसके पीछे की लॉजिक ये थी, और साथ में जो मुर्गा काटते उसका जो ब्लड था वो पीते, कि इससे जो है दो चीज़ें होंगी, एक भगवान उनके ऊपर वाला उनकी सुरक्षा करेगा, और दूसरा इस ब्लड पीने से ये होगा कि जिस इंसान का वो ब्लड बहाएंगे, जाकर मारेंगे, तो उन्हें कुछ नहीं होगा, और दूसरा वो कमज़ोर नहीं पड़ेंगे, आदी हो जाएंगे इन चीज़ों को देखने का, तो नॉर्मल रहेंगे। तो GANG के हर मेंबर के लिए ज़रूरी था कि फुल मून के दिन मुर्गा जो है CHICKEN, वो उसकी एक तरह से वो भगवान को अर्पित की जाए ऊपर वाले को, और उसका ब्लड हर मेंबर पिएगा। और उनका सबसे प्रिय भोजन भी इसीलिए CHICKEN ही था। ये बात तफ्तीश के दौरान, इन लोगों से बातचीत के दौरान, इसी गिरफ्तारी के बाद पता चला इंस्पेक्टर को। इत्तेफाक से जब ये कस्टडी में थे तभी फुल मून आ गया।
अब इत्तेफाक की बात थी। तो जब सारे तरीके नाकाम रहे तो फिर इंस्पेक्टर ने कहा कि अच्छा मुझे भी, चूँकि उनको थोड़ा सा गोला देना था कि लगता है कि तुम लोग बेकसूर हो, गलत हमने पकड़ लिया, कोई नहीं, एक आध दिन में तुम्हें छोड़ देंगे। और जिस दिन फुल मून था उस दिन फिर उन्हें वहीं बाहर निकाला गया। बोला कि बताओ तुम लोग क्या करते हो, जो करते हो वो कर लो। तब उसने पहली बार कहा कि हमें मुर्गा चाहिए। police ने मुर्गे का इंतज़ाम किया। इसके बाद फुल मून में उस मुर्गे को काटा गया, उन्होंने जो भी अर्पित करना था किया, ब्लड पिया, मुर्गा खाया। इसके बाद फिर इंस्पेक्टर ने पूछा कि अब बताओ अपना सच, और उन्होंने सच बोलना शुरू कर दिया। फिर कहानी आई Dandupalya GANG की। जब मुंह खोला तो पूरी कहानी सुनाई। बताया कि Dandupalya गांव से हम ताल्लुक़ रखते हैं, गरीबी में थे, लेकिन वेंकट स्वामी नाम का एक शख्स आया, उसने अमीरी का रास्ता दिखाया। वो जब आता उसके पास बहुत पैसे थे, गांव वाले उसको रश की नज़र से देखते थे। तब उसने स्वामी ने कहा कि तुम लोगों को भी ये सब कुछ मिल सकता है अगर तुम मेरे कहने पे चलो। धीरे धीरे गांव के लोगों को वो गलत रास्ते पे ले गया। फिर Dandupalya गांव के नौजवानों को उसने एक पूरा GANG बनाया और उस GANG में ख़ास तौर पर औरतों और बच्चों को शामिल किया। और शुरुआत उसने अपनी ही फैमिली से की। वेंकट स्वामी ने अपनी बेटी को ही अपने GANG में शामिल कर रखा था, अपने बेटे को भी शामिल कर रखा था। और उसकी बेटी का जो काम था पहला, वो ये था कि वो शहर की अलग-अलग कॉलोनियों में जाती दिन में, चूड़ी बेचने के नाम पर, टॉयलेट क्लीन करने के नाम पर, और कोशिश करती किसी ना किसी घर के अंदर दाखिल हो जाए और उस घर का मुआयना करे कितने लोग हैं, क्या है, और उसके बाद वो रैकी करके आके रिपोर्ट देती। सबसे पहली चीज़ ये थी कि घर किनारे का हो ताकि भागने में आसानी हो। दूसरी ये थी कि घर के आसपास अगर जो पड़ोसी हैं, अगर वो और दूरी पे हैं तो वो ज़्यादा आसान टारगेट है। बिल्कुल पड़ोस में है तब भी घर का किनारा जो है वो कितना सेफ है ये भी देखना है। घर के अंदर कितने लोग हैं, बुज़ुर्ग हैं कि नहीं है, अगर घर में कोई अकेला ही है तो वो सबसे ज़्यादा आसान है। तो इस Dandupalya GANG की मेंबर महिला दिन में निकलती, भेस बदल कर घरों में जाती, रेकी करती, रिपोर्ट देती। आखिर में जब वो रेकी करके बता देती, उसकी बात को पूरे GANG मेंबर को फिर मानना था। ये इस GANG का एक उसूल था। अगर उसने जिस घर पे उंगली रख दी कि यही घर है और ये सुरक्षित है, यहीं करना है, तो दूसरा कोई GANG मेंबर पलट के उस घर को देखने नहीं जाता। वो मान लेता कि जो इसने कहा उसी घर को ही निशाना बनाना है। इसके बाद ये लोग दिन ढलने का इंतज़ार करते।
शराब पीते, रात जैसी होती उसके बाद ये उस घर की तरफ जाते। सबसे पहले उस घर के टेलीफोन लाइन और बिजली के कनेक्शन को काट देते। कम से कम इस GANG के अंदर आठ से दस लोग होते जो एक घर पे धावा बोलते, पर वो अलग अलग जाते ताकि किसी मोहल्ले वाले को शक ना हो। एक शख्स टेलीफोन के लाइन काटता, बिजली के लाइन काटता। दूसरा शख्स जो पड़ोस के मकान है जो भी एक दो तीन, उनके बाहर से उसमें लॉक लगा देता ताकि किसी मदद के लिए कोई घर से बाहर ना निकल सके। इसके बाद वो इस घर के अंदर जाते, ताला और जो भी था वो इनको तोड़ने की कला मालूम थी, सारे इनके पास औजार होते, ये घर के अंदर जाते। इसके बाद जबरन चाकू की नोक पे उन सबको अपने कस्टडी में लेते, घर के अंदर जो भी है। फिर उससे सारा सामान मांगते कीमती, वो सामान देता। वो चाहते तो सामान लेकर भी जा सकते हैं, लेकिन इनका एक वो भी था, किसी एक को मारना भी है तो फिर किसी एक का चाकू से गला देते। गला काटने के बाद सारे सामान लेते, बाहर आते। घर की जो महिला थी या जो मेंबर है गांव इसकी GANG की, सारा लूटा हुआ सामान, जेवर और पैसा वो उसके पास होता। <coughs> जेवर बेचने और बिकवाने की जिम्मेदारी उसी की होती। लूट की रकम किस किस के कितने हिस्से में आएंगे ये भी सब जो GANG की महिला है वो ये काम करती। एक तरीका ये था। दूसरा तरीका ये था कि इस GANG में बच्चों को भी शामिल किया जाता। दिन में रैकी के लिए कई लोग दुकानदार और बाकी लोगों को इस तरह से बेचते हैं घरों के आसपास, घर में आने की इजाज़त नहीं देते। इस GANG को ये भी पता था। तो ये किसी महिला को बच्चों गोद में उसके दे देते और वो महिला घर में जाती, कहती बच्चे को भूख लगी है या प्यास लगी है, थोड़ा पानी दे दो। और फिर वो उस घर के अंदर का उतनी देर में जितना मुआयना कर सकती थी वो करती, फिर आकर रिपोर्ट देती और उसके बाद वो वहाँ पे घर के अंदर लूटपाट करते। इस तरीके से इन्होंने 80 से ज़्यादा तो कत्ल किए और साथ में जो मेल मेंबर थे, फीमेल मेंबर भी GANG की थी, कई घर ऐसे में गए ये मेल मेंबर, चूँकि शराब पी के होते थे, उस घर में जो लड़कियां या औरतें मिलती उनका रेप भी करते। अगर 80 कत्ल किया तो शायद इन्होंने 40 के करीब रेप भी किया। ये इनका पूरा तरीका था। दिखने में ये बिल्कुल आम एकदम गांव के सीधे साधे लोग, इनके जो कपड़े पहनने का तरीका था वो बिल्कुल आम, ये या तो बनियान पहनते, टी शर्ट पहनते, टी शर्ट पहनते, बनियान पहनते या फिर पैंट पहनते, कुछ लुंगी भी पहनते, हाफ पैंट भी पहनते, लेकिन चप्पल पहनते। और ज़्यादातर जो क्राइम में इन्वॉल्व होता है इस Dandupalya GANG में, ये सिर्फ उनको अपने साथ रखते थे ले जाने के लिए, क्राइम करने के लिए, जिनकी एज 25 से 35 साल के बीच होती। जो 35 से ऊपर हो जाता फिर उसको दूसरे काम में लगा दिया जाता जिसमें रिस्क कम हो, कि बाकी का खाने का इंतज़ाम करना, हथियार का इंतज़ाम करना, या जो जेवर है उसको बेचने के लिए ढूंढना कहाँ कहाँ पे क्या हो सकता है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें करते हैं। जब उन्होंने मुंह खोला, इसके बाद इस GANG के अलग-अलग 19 लोगों को गिरफ्तार किया गया, इनके ऊपर मुकदमा चला। जो सेशन कोर्ट है उसने इस इनमें से 11 लोगों को फांसी की सज़ा दी, 5 को उम्र कैद की दी, कुछ को कम दी। हाई कोर्ट ने भी फांसी की सज़ा बरकरार रखी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में से कुछ लोगों की फांसी की सज़ा को उम्र कैद में बदल दिया गया और कुछ के मामले अभी भी मुकदमे चल रहे हैं। कुछ ऐसे थे जो बाहर आ गए और कुछ ऐसे थे जो अभी भी बाहर हैं। अब इनका एक पहलू ये, दूसरा पहलू इधर वक्त बीतता गया और एन चालापाती जो इंस्पेक्टर थे, जिन्होंने पहली बार इस GANG का पर्दाफाश किया, जब GANG के बाकी लोग पकड़े गए तो एन चालापाती को इस GANG के मेंबर ने सीधे सीधे धमकी दी कि तुमने हमें पकड़ा, हमारा खुलासा किया है, तुम्हें और तुम्हारी police की जो टीम है, करीब 9 या 11 लोगों की टीम थी इंस्पेक्टर के साथ, उन सब का अंजाम बुरा होगा, उन सबको मार डालेंगे। अब उस वक्त गिरफ्तार थे लेकिन कुछ बाकी थे बाहर, तो डर भी लगा। एन चालापाती ने उस वक्त इंटरव्यू में कहा भी था कि सरकार से कहा लेकिन कोई उस तरह की मदद मिली नहीं। अब तो खैर वो रिटायर भी हो गए। तो उन्होंने अपनी सिक्योरिटी का इंतज़ाम खुद किया। इस GANG के बारे में बातचीत करते हुए और इस GANG के बारे में जानने के बाद उन्हें एक चीज़ और पता चली थी, ये GANG कभी भी उस घर में धावा नहीं बोला, उस घर को कभी लूटने नहीं गया जिस घर में कुत्ता होता था। इस GANG को कुत्ते से बहुत डर लगता था और दूसरा ये था कि कुत्तों से पकड़ा जाएंगे और कुत्ते पे काबू करना इनको आता नहीं था। तो ये खुलासा हुआ। तो इसी खुलासे के बाद बाकी तो मदद मिल नहीं रही थी, तो जो इंस्पेक्टर एन चलापाती हैं, इन्होंने अपनी फैमिली की सुरक्षा के लिए ट्रेंड कुत्तों को मंगाया अलग-अलग और अपने घरों में रखा, क्योंकि उन्हें एक कमज़ोरी मालूम थी कि ये Dandupalya GANG ऐसे घर पे कभी भी धावा नहीं बोलता जहाँ कुत्ते होते हैं। तो कुत्तों को बुलाया गया और अब वो कुत्ते जो है उसके ज़रिए इन्होंने निगरानी कराई अपने घर की। एक बार एक मुकदमा चल रहा था इन्हीं GANG के ख़िलाफ़, और उसमें GANG के लोगों ने सीधे जज को धमकी दे दी थी कि हम तो अभी कुछ लोग हैं जो आपके पास हैं, आप हमें जो सज़ा देना है दे दो, हमारे लोग आपको नहीं छोड़ेंगे। इसके बाद कई महीने तक सुनवाई ही नहीं हुई इस मामले की आगे, इस वजह से कि सीधे सीधे जज को धमकी थी, वो भी कोर्ट रूम के अंदर police की मौजूदगी में, police को ऑलरेडी धमकी मिल चुकी है। और ये इतने ख़ूंख़ार थे और इनके साथी इतने ख़ूंख़ार कि उसको हल्के में भी नहीं लिया जा सकता था। तो बाद में खैर फिर कई महीनों के बाद दोबारा इस मामले की सुनवाई शुरू हुई और फिर धीरे धीरे ये मुकदमा चला और आखिरकार इनमें से जैसा मैंने आपको बताया कि 11 लोगों को फांसी की सज़ा दी गई थी, लेकिन आज तक करीब ये मामला 96 में पकड़े गए थे सारे। 2005-6 में लोअर कोर्ट का फैसला आया था, पर फांसी आज तक अभी तक किसी को नहीं हुई है। अब हम 2020 में जी रहे हैं। लेकिन एक चीज़ है कि अब इस GANG का उतना असर ना Bangalore में है ना उसके आसपास है। धीरे धीरे लोग और police को चूँकि अब इस पूरे GANG के बारे में सारी जानकारी मिल गई थी, गांव के बारे में जानकारी मिल गई थी, तो police ने वहाँ नज़र रखना शुरू किया, कौन उस गांव से बाहर जा रहा है, कौन कहाँ क्या करने जा रहा है। तो उन सब की बाकायदा लिस्ट बनाई गई और इस GANG के, इस गिरोह के हर एक मेंबर पर, छोटे से बड़े, महिला, तमाम लोगों की, उनके ऊपर नज़र रखी गई। तो उसकी वजह से ये हुआ कि अब वारदात में कमी आई। लेकिन आज भी अगर इस तरह की कोई वारदात होती है Karnataka में, जहाँ किसी किनारे के घर में कुछ इस तरह का लूटपाट या किसी का कत्ल, तो police की एक टीम ज़रूर इस गांव में पहुंच जाती है, ये जानने के लिए कि कोई नया शख्स तो नहीं आ गया है। ये दहशत और खौफ है। लेकिन अब शुक्र है ऊपर वाले का कि इस GANG का उतना कहर नहीं है इस इलाके में, और ज़्यादातर लोग जेल में हैं, कुछ हैं तो इधर उधर भागे हुए हैं, बाकी police की लगातार दबिश है, जिसका नतीजा ये है कि क्राइम कम हो रहा है। लेकिन आज भी SOUTH INDIA का इसे सबसे ख़ूंख़ार GANG में से एक GANG माना जाता है, जिसके ऊपर 80 से ज़्यादा कत्ल का इल्ज़ाम है, करीब 30-40 रेप के इल्ज़ाम हैं, 100 से ज़्यादा डकैतियों के इल्ज़ाम हैं, और जिस GANG में आ, महिला, बच्चे, पुरुष सभी शामिल हैं। तो ये थी कहानी उसी GANG की। अब दो तीन चीज़ें हैं। एक तो आज अपने विजय पाटिल साहब हैं यूएसए से, लॉकडाउन में हैं, इनका बर्थडे है तो है हैप्पी बर्थडे विजय पाटिल साहब, हमेशा अच्छे रहें आप। जीएस रजावत साहब हैं, इनका कल बर्थडे है, तो रजावत साहब आपको भी एडवांस में हैप्पी बर्थडे। कल चूँकि सैटरडे है, कहानी रिकॉर्डेड होती है। सुनीता गिल्हारे हैं और राजेंद्र जी गिल्हारे, ये दोनों सुनीता और राजेंद्र जी, इन दोनों की एनिवर्सरी है। आ, मयंक राज ने भेजा था, तो आप दोनों को बहुत बहुत बधाई, मुबारकबाद।
एक राहुल जयकर ने कहा कि आप सबको बर्थडे की बधाई देते हैं, हम, मैं आपको देना चाहता हूँ जन्मदिन पे आपका कब होता है, तो मैंने कई बार बताया है, फिर एक बार बताता हूँ राहुल साहब, तीन जनवरी बर्थडे होता है मेरा, साल बताता नहीं हूँ किसी को। आ, विवेक जगलान है, ये जाट रेजिमेंट में है, अपने जवान भाई हैं। इन्होंने शिकायत लिखी कि शम्स भाई आप हमारे मेल का रिप्लाई नहीं करते, विश भी नहीं करते। माफ़ी चाहता हूँ विवेक जगलान साहब, सात मई को इनका बर्थडे था और मैं मिस कर गया, लेकिन चलिए बिलेटेड हैप्पी बर्थडे। और आप लोग जो काम करते हैं सही मानों में वो मतलब उसके लिए जितना भी कहें कम है, क्योंकि हर जवान जो सरहद पे जिस तरीके से अपनी ज़िम्मेदारी निभाता है उसी की वजह से हम लोग देश के अंदर सुकून से रहते हैं। तो आपको सलाम हम सभी का पूरी crime tak फैमिली की तरफ से। विवेक जगलान साहब ये जाट रेजिमेंट। इसके अलावा सुमन, सुमित कुमार रॉय हैं और राही मलिक हैं, बड़ा अच्छा मेल लिखा है इन्होंने। सौरभ रघुवंशी हैं, प्रीति मनीष हैं, और इनका ये कहना था कि कुछ इन्होंने कहा है पर मैं भूल रहा हूँ क्या कहा है। हाँ, इन्होंने कुछ बड़ी अच्छी चीज़ें लिखी हैं कि कैसे पहले crime tak की कहानी सुनती थी, फिर बीच में बंद कर दिया, फिर सुनती हैं। तो प्रीति जी बड़ा अपने मार्मिक मेल लिखा, थैंक यू वेरी मच, दिल से पूरी crime tak फैमिली की तरफ से आपको। आ, इसके अलावा अहरार अहमद हैं, श्वेता सूर्यवंश हैं, आकांक्षा सिंह हैं, आकांक्षा सिंह, इन्होंने आकांक्षा ने ये लिखा है कि एक तो दो चीज़ें थी कि क्या हमें चाइना के माल का बाइकआउट करना चाहिए, इंडियन सरकार कर सकती है? आ, मुश्किल है इस वक्त, इसलिए कि हमारा पूरा जो ट्रेड का डील होता है, आपको पता है चाइना का एक बहुत बड़ा बाज़ार है और हिंदुस्तान बहुत बड़े उसमें हम उनके सामान का इस्तेमाल करते हैं, उसी तरीके से india का भी जो माल और सामान है वो चाइना जाता है। तो ये सब गुस्से में और जल्दबाजी में ये फैसले नहीं लिए जाते, तो ऐसा मुझे नहीं लगता कि हाल फिलहाल में होगा। कोरोना के लिए आयुर्वेद कितना कारगर हो सकता है और आयुर्वेद के ज़रिए कुछ बनाने की कोशिश हो रही है, बिल्कुल हो रही है इसमें आकांक्षा और वो कि अब अलग-अलग सारे लगे हुए हैं कि आयुर्वेद के ज़रिए भी इस कोरोना का कोई दवा या कुछ वैक्सीन उस तरीके की चीज़ें हों, तो बाकी जो प्रिकॉशन के लिए वो तो बीच-बीच में सारी चीज़ें आ ही रही हैं। इसके अलावा संजू रावत हैं, इन्होंने भी कुछ लिखा है। तो थैंक यू वेरी मच आप सभी का। आज कहानी में इतना ही। कल शनिवार है, लेकिन कल कहानी होगी, रिकॉर्डेड होगी, तो आपसे मुलाकात होगी। कोशिश करेंगे मंडे को लाइव कहानी के साथ, लेकिन कल की अलग कहानी होगी सैटरडे। तब तक अपना ख्याल रखिए और अपनों का भी ख्याल रखिए, लॉकडाउन का पालन कीजिए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कीजिए, सेफ रहिए और सेफ रखिए। Thank you very much.